बीएससी फर्स्ट ईयर आज हम एक ओमाइकोटिना के मेंबर अल्बुगो के बारे में बात करेंगे। ओमाइकोटिना में ओमाइसिटीज एम्सवर्थ के हिसाब से ओमाइसिटीज क्लास है ये। इसके अंदर ज़्यादातर जो मेंबर्स होते हैं वो एक्वेटिक होते हैं और कुछ मेंबर्स जो होते हैं स्थलीय, वो स्थलीय होते हैं। जैसे कि पेरोनोस्पोरेल्स के जो सदस्य हैं वो जो लैंड प्लांट्स होते हैं उनके ऊपर परजीवी के रूप में रहते हैं। कवक जाल सारे इन मेंबर्स के अंदर शाखित होता है, तंतुमय होता है, पटहीन होता है और संकोशिकी होता है। मीन्स ब्रांच्ड होगा, सेप्टेट होंगे, एसेप्टेट सॉरी एसेप्टेट होते हैं और फिलामेंटस हैं, काफ़ी सारे ब्रांच होते हैं, तो जैसे पाइप होता है उस तरह से आपको दिखता है। न्यूक्लियाई होते हैं बहुत सारे होते हैं और पूरे उसमें डिस्ट्रीब्यूटेड रहते हैं, इसलिए इसको संकोशिकी बोलते हैं। इस तरह से लगता है जैसे कि कोशिकाएं जो अलग अलग हैं वो जुड़ गई हैं, उनके सेप्टम अलग डिसअपियर हो गए हैं उसमें से। तीसरा इसमें जो है थैलस जो होता है वो यूकार्पिक होता है, मतलब जब प्रजनन अवस्था में ये एंटर करते हैं, प्रवेश करते हैं, तो थैलस का कुछ अंश जो है वो उसमें हिस्सा लेता है और बाकी जो है माइसीलियम ऐसे ही रहता है। कोशिका भित्ति में यहाँ पे कवकों से, बाकी कवकों से थोड़ा डिफरेंस है ओमाइकोटिना में या ओमाइसिटीज में, कि यहाँ पर जो सेल वॉल होती है उसके अंदर मुख्य रूप से बीटा ग्लूकेन्स होते हैं। जो काइटिन होता है जो ज़्यादातर फंजाई में होता है वो यहाँ पर नहीं होता इन इन कवकों में। और सेल वॉल में कुछ मात्रा में सेलुलोज पाया जाता है, लगभग पंद्रह परसेंट के करीब सेलुलोज पाया जाता है। इसके अलावा प्रोटीन्स और फैट्स भी होते हैं। अलैंगिक प्रजनन यहाँ पर चल बीजाणुओं के द्वारा होता है जो कि बीजाणुधानी में बनते हैं। वो बीजाणुधानी का जो संरचना है वो गोलाकार हो सकती है या नाशपाती के आकार की हो सकती है, पियर शेप्ड या स्फेरिकल। और जो जूस्पोर्स होते हैं, चल बीजाणु होते हैं, उनके अंदर दो तरह के फ्लैजिला पाए जाते हैं, एक टिंसल प्रकार का और एक विप्लैश। विप्लैश को हम बोलते हैं प्रतोद हिंदी में और टिंसल टाइप को हम बोलते हैं कुर्च प्रकार का। तो जो कुर्च प्रकार का फ्लैजिलम होता है, कशाभिका होती है, वो आगे की तरफ मुड़ी हुई होती है और जो दूसरी प्रतोद टाइप की होती है, विप्लैश टाइप का फ्लैजिलम होता है, वो पीछे की तरफ डायरेक्टेड होता है। जनरली फ्लैजिला जो है वो बीन शेप्ड जूस्पोर्स पर साइड में लगे हुए होते हैं, लेटरल प्लेसेंट बोलते हैं उनको, प्लेसमेंट उनका फ्लैजिला का। लैंगिक प्रजनन जो है वो विषम युग्मकी है, मीन्स ऊगैमस है। जो सेक्स ऑर्गन्स होते हैं वो एंथ्रीडिया और ऊगोनिया बनते हैं। एंथ्रीडिया जनरली क्लब शेप होता है और जो उगोनिया होते हैं वो गोलाकार होते हैं। और फर्टिलाइजेशन के बाद में फर्टिलाइजेशन ट्यूब के साथ निषिक्त नलिका है ना, निषेचन नलिका बनती है और जिसको कि हम फर्टिलाइजेशन ट्यूब कहते हैं, जिसके माध्यम से एंथ्रीडियम के न्यूक्लियस उसके अंदर आता है ओगोनियम के अंदर, और फिर उसके रिजल्ट में फर्टिलाइजेशन के बाद में निषिक्तांड बनता है। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जो यहाँ पर है वो ये है कि ओमाइसिटीज़ के अधिकांश सदस्य जो हैं उनका सुकाय डिप्लॉइड होता है, द्विगुणित होता है। इसलिए यहाँ पर जो मियोसिस होता है या अर्धसूत्री विभाजन होता है वो गेमेटेंजिया में होता है, माने एंथ्रीडियम में और ऊगोनियम में। और अंत में इनके अंदर सबके अंदर पहले शुरू में काफ़ी सारे केंद्रक बनते हैं, लेकिन अंत में सिर्फ एक केंद्रक रह जाता है जो कि हैप्लॉइड रहता है। अब इसका जो गण है वो जिसको ये बिलोंग करता है पैरानोस्पोरेल्स, उसमें करीब करीब यही सारे के सारे लक्षण हैं, सिर्फ ये कि पैरानोस्पोरेल्स जो है वो ऑब्लिगेट पैरासाइट्स मेंबर्स हैं इसके जितने भी हैं, मतलब अविकल्पी परजीवी हैं। उसके अलावा इसमें जो ओगोनियम होता है उसके अंदर पेरिप्लाज्म काफ़ी प्रोमिनेंटली आपको दिखाई पड़ता है, मतलब ऊप्लाज्म और पेरिप्लाज्म के अंदर डिफरेंशिएशन होता है उसका, उसको बोलते हैं अंडद्रव्य और परिद्रव्य। ठीक है, तो परिद्रव्य आपको आराम से इसमें देखने को मिलता है। थैलस डिप्लॉइड मैंने बता दिया आपको। और फैमिली जो है इसके एल्बिगो की वो एल्बुजिनेसी है, जिसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो जो बीजाणुधानी होती है वो बीजाणुधानी दर पर बनती है, ठीक है। और वो जो बीजाणुधानी दर है वो मुग्धर आकार के या क्लब शेप होते हैं, जिनके ऊपर की चेन के अंदर कोनिडिया बनते हैं, वो अल्बिगो में हम देखेंगे और लगातार बनते रहते हैं, इसीलिए इसको हम बोलते हैं कि इसमें असीमित वृद्धि में ये सक्षम होते हैं, इनडिटर्मिनेट ग्रोथ मान लीजिए। इसका मतलब ये है कि बहुत सारे स्पोरेंजिया बनते ही जाएंगे इसके अंदर। और बीजाणुधानी गोलाकार होती है, तलाभिसारी क्रम में, मीन्स छोटी सबसे नीचे और जो मेच्योर होती है वो सबसे ऊपर बनती है। और वेल डेवलप्ड पेरिप्लाज्म होता है इसके अंदर में। जीनस अगर एल्बिगो को हम देखें तो लगभग थर्टी स्पीशीज़ इसके रिपोर्टेड हैं। White blister disease flowering plants में कॉज करता है। बहुत सारी वैरायटी ऑफ प्लांट्स के अंदर इनके संक्रमण देखने को मिलता है हमको, और सभी के अंदर ये अविकल्पी अंतः परजीवी के रूप में रहता है। मीन्स इसको अगर हम चाहें कल्चर करना तो कल्चर करना इसका मुश्किल है। और एंडोपैरासाइट का मतलब है कि जो प्लांट का जो टिश्यूज़ होते हैं अंदर, उनके अंदर ये पाया जाता है। कुछ एक स्पीशीज़ जो बड़ी कॉमन है उसमें से एक एल्बिगो कैनिडा है जो कि क्रूसीफेरी का मेंबर है।
और तो जितने भी ये प्लांट्स होते हैं आपके, सरसों हैं, मूली है, जितनी भी तरह की गोभी होती है, पत्ता गोभी है, फूल गोभी है, गांठ गोभी है, और भी पर्पल कलर का जो कॉलीफ्लावर वगैरह आजकल आने लगे हैं बहुत सारी वेराइटीज़, तो उन सब के ऊपर इनका टर्निप है, जिसको आप बोलते हैं शलगम है, तो इस तरह के जो हैं उनके ऊपर इनका इन्फेक्शन देखने को मिलता है। एल्बिगो ब्लाइटाई अमरंथेसी मतलब जो वो होता है, चौलाई होती है, उस फैमिली के काफ़ी सारे सदस्यों के ऊपर इसका संक्रमण होता है। एल्बिगो आइपोमी पैंडोराइना है जो कॉन्वोल्वुलेसी, जो रेलवे के पास में कॉन्वोल्वुलस की स्पीशीज़ लगी होती है, उस तरह के प्लांट्स के ऊपर इनका संक्रमण होता है। तो आपके जो सिलेबस में एल्बिगो कैंडिडा जो क्रूसीफर्स पर करता है वाइट ब्लिस्टर डिजीज़, कई बार इसको वाइट रस्ट डिजीज़ भी बोलते हैं, सबसे ज़्यादा कॉमन है। तो इसका थैलस का संरचना अगर आप देखते हैं तो ब्रांच सेप्टेट माइस एसेप्टेट माइसीलियम है, सिनोसिटिक है, पटहीन, ब्रांच्ड और संकोशिकी माइसीलियम जो कि इंटरसेलुलर होती है, अंतः अंतराकोशिकी होती है। और भोजन ग्रहण, क्योंकि अंतराकोशिकी है तो भोजन ग्रहण करने के लिए इसको चूषकांग की ज़रूरत पड़ती है, तो नॉब की तरह के चूषकांग इसमें होते हैं। हॉस्टोरियम के अंदर राइबोसोम्स, माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है, फैट ग्लोब्यूल्स होते हैं, लोमासोम्स होते हैं। केंद्रक नहीं होता क्योंकि कंपैरेटिवली जो जिस तरह से वो पेनिट्रेट करता है, जो नेक रीजन होता है हॉस्टोरियम का, वो काफ़ी पतला होता है, तो वहाँ पे उसमें केंद्रक नहीं जा सकता है, तो हॉस्टोरियम में केंद्रक नहीं पाया जाता। प्रजनन को अगर हम देखें तो अलैंगिक प्रजनन और लैंगिक प्रजनन दो प्रकार से इनका प्रजनन होता है। ये पत्ती पे जो आप संरचनाएं देख रहे हैं वाइट कलर की, ये अलैंगिक प्रजनन के समय जो स्पोरेंजिया बनते हैं उनके कारण से है। ये जो स्पॉट्स होते हैं बिल्कुल उस तरह से होते हैं जैसे अगर आपने टूथपेस्ट को खुला छोड़ दिया तो वो जो वाइट कलर के स्पॉट्स बनते हैं उनको बोलते हैं वाइट क्रीमी पैचेस। जैसे कोई क्रीम सूख जाती है अगर उस तरह के जो होते हैं उस तरह पे, इसमें यहाँ पर इस तरह के जो स्पॉट्स होते हैं उनमें इनके स्पोरेंजिया बनते हैं। ये पत्ती की संरचना है जिसमें इस तरह के स्पॉट्स दिखाए गए हैं। ये जो आपको दिख रहा है हाइपरट्रॉफी बी पार्ट में, इसमें हाइपरट्रॉफी है जब लैंगिक प्रजनन होता है तो उस समय पर जो भी पौधा होता है, संक्रमित पौधा होता है, उसमें प्लांट पार्ट का साइज़ बहुत बढ़ जाता है। जो तना होता है वो काफ़ी मोटा हो जाता है, फूल की जो पत्तियाँ होती हैं वो काफ़ी बड़ी बड़ी हो जाती हैं, फली जो होती है वो भी काफ़ी मोटी हो जाती है। और नीचे आप सी पार्ट में देख रहे हैं कि ये जो माइसीलियम है इससे कोशिका के अंदर हॉस्टोरियम बने हुए हैं।
अलैंगिक प्रजनन, जैसे मैंने बताया था कि अलैंगिक प्रजनन स्पोरेंजिया के द्वारा होता है। इसमें जब भी भी अलैंगिक प्रजनन होना होता है तो पत्ती के नीचे या जो भी एपिडर्मिस होती है उसकी सतह के नीचे माइसीलियम इकट्ठा होना शुरू हो जाती है। और <coughs> और जो फंगल तंतु होते हैं, कवक तंतु होते हैं, उनका जो शीर्ष का हिस्सा होता है उसमें काफ़ी सारे केंद्रक धकेल दिए जाते हैं। और जब बहुत सारे केंद्रक चले जाते हैं तो नीचे सेप्टम बन जाता है जिसमें कोई छिद्र नहीं होता, ताकि जो प्रोटोप्लाज्म है वो वापस बाहर लौट करके नहीं आए। इसके बाद में ये जो बहुत सारे केंद्रक होते हैं इसमें सेप्टेशन के माध्यम से स्पोरेंजियोफोर में स्पोरेंजिया बनते हैं। और पहला वाला जो स्पोरेंजियम है उसके नीचे फिर एक और स्पोरेंजियम, फिर एक स्पोरेंजियम, इस तरह से चेन के अंदर स्पोरेंजियम बनते हैं और एपिडर्मिस के ऊपर प्रेशर डालते हैं। जब एपिडर्मिस के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ता है तो वो एपिडर्मिस टूट जाती है और ये स्पोरेंजिया आपको वाइट पाउडरी क्रीमी पैचेस के रूप में आपको नज़र आते हैं। एक एक स्पोरेंजियम जो होता है लगभग इसका जो साइज़ होता है वो ये स्फेरिकल शेप के होते हैं और इसमें जितने भी केंद्रक इसके अंदर पाए जाते हैं उतने ही इसके अंदर बाद में साइटोप्लाज्म के वो हो जाते हैं, फ्रेगमेंट्स बन जाते हैं, डिवाइड हो जाता है ये। और जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं कि आठ अगर हैं तो यहाँ पे आठ आपको फ्रेगमेंट्स दिख रहे हैं और उससे फिर इसके अंदर ये फिर एक वेसिकल निकलती है इसमें से और इस वेसिकल के माध्यम से ये जो स्पोरेंजिया होते हैं इसमें से स्पोर्स, जू स्पोर्स बाहर निकलते हैं। ये जू स्पोर्स जो होते हैं नग्न होते हैं, मीन्स इनके ऊपर कोई कोशिका भित्ति नहीं होती है, सिर्फ प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है और दो फ्लैजिला होते हैं। ठीक है, तो ये जो जू स्पोर्स होते हैं इनको जब ये रिलीज़ होते हैं तो पत्ती की सतह पर रिलीज़ होते हैं और वहाँ पर पानी की एक फिल्म का होना ज़रूरी है इसके अंकुरण के लिए। ये थोड़ी देर पानी में तैरते हैं, उसके बाद में इनका इसका इसके चारों तरफ से एक वॉल डेवलप हो जाती है, फिर इनका अंकुरण होता है पत्ती पर, स्टोमेटा के थ्रू ये एंटर करते हैं और वहाँ पर अंदर की तरफ माइसीलियम बनाते हैं। ठीक है, इस तरह से इसमें लैंगिक प्रजनन होता है। अब ये यहाँ पर आपको दिखाई पड़ रहा है एपिडर्मिस के नीचे, इसमें आपको ये स्पोरेंजिया जो है चेन में दिख रहे हैं, ये पत्ती की सेक्शन कटी हुई है, नीचे आपको पहले से टिश्यू दिख रहा है, इसमें डार्क ग्रीन कलर का आपको माइसीलियम दिख रहा है। ये लैंगिक प्रजनन के समय ये हाइपरट्रॉफी का पार्ट कुछ पार्ट में दिख रहा है आपको, जिसमें कि स्टेम मोटी हो गई है। लैंगिक प्रजनन जब होता है तो उसी प्रकार से जैसे स्पोरेंजिया बनते हैं उसी प्रकार से एंथ्रीडियम और ऊगोनियम के लिए भी दोनों साइड साइड में बनते हैं। जन कुछ स्पीशीज़ जो होती हैं वो हेट्रोथैलिक होती हैं, तो उसमें अलग अलग थैलस के लिए से एंथ्रीडियम और ऊगोनियम का बनना ज़रूरी होता है। एंथ्रीडियम जो है वो काफ़ी सारे केंद्रक उसमें आ जाते हैं, ऊपर से क्लब शेप होता है। इसी प्रकार से ऊगोनियम में भी बहुत सारे केंद्रक आते हैं और वो केंद्रक फिर से बार बार डिवाइड करते हैं। इसके बाद में कुछ वो उसमें मियोसिस होता है, मियोसिस होकर के वो केंद्रक बन जाते हैं। अंत में काफ़ी सारे केंद्रक बाहर की तरफ चले जाते हैं और सेंटर में सिर्फ एक केंद्रक रहता है और बाकी जितने भी परिद्रव्य है उसमें भी और जो ऊप्लाज्म होता है उसमें भी जो केंद्रक होते हैं वो सब डिसइंटीग्रेट कर जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। इसी प्रकार से एंथ्रीडियम में भी काफ़ी सारे केंद्रक बनते हैं और उसमें से फिर एक जो केंद्रक होता है वो जब जहाँ पर भी ये एंथ्रीडियम कांटेक्ट में आता है वहाँ पर कॉन्टैक्ट वॉल डिज़ोल्व होकर के एंथ्रीडियम से एक फर्टिलाइजेशन ट्यूब बनती है, निषेचन नलिका बनती है। उस निषेचन नलिका से केंद्रक आता है अंदर ऊगोनियम के अंदर, जो कि ऊगोनियम का जो केंद्रक होता है उसके पास में वो मुक्त हो जाता है। ठीक है, इसके बाद में जो पेरिप्लाज्म होता है वो आ, काम में आता है ऊगोनियम का जो फर्टिलाइज्ड जो सेल है उसके चारों तरफ भित्ति बनाने की। ठीक है, तो इसके चारों तरफ ये गोल्डन, जब ये मैच्योर हो जाता है तो ये गोल्डन कलर का होता है और गोल्डन कलर के की थिक वॉल इसके अंदर होती है। अलग अलग जो स्पीशीज़ होती हैं उसमें अलग अलग डिज़ाइन हो सकता है इसके अंदर। ये इस तरह से ऊस्पोर बनते हैं। अब ये ऊस्पोर्स जो होते हैं ये हाइपरट्रोफिड संरचना में होते हैं, वो संरचनाएं नीचे गिर जाती हैं और ये ऊस्पोर रेस्टिंग स्पोर्स होते हैं। इसके अंदर जो ये डिप्लॉयड न्यूक्लियस बना है वो डिप्लॉयड न्यूक्लियस डिवाइड करता है थर्टी टू या इस तरह के न्यूक्लियाई बनाता है फोर के मल्टीपल में, तो करीब करीब थर्टी टू या सिक्सटी फोर न्यूक्लियाई बनाता है और अब ये रेस्टिंग स्टेट में रहते हैं। इसके बाद में जब भी भी फेवरेबल कंडीशंस होती हैं तो ये ऊस्पोर अंकुरित होते हैं और जब ये अंकुरित होते हैं तो वेसिकल बनती है, वेसिकल में जूस्पोर्स बनते हैं और वो जूस्पोर्स फिर वापस प्लांट के ऊपर जो यंग लीव्स होती हैं उनके ऊपर संक्रमण करते हैं और माइसीलियम बनाते हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये साइकिल रिपीट होता है। अगर आप लाइफ साइकिल इसका देखेंगे तो लाइफ साइकिल में आपको दो तरह की स्टेजेस, पूरे लाइफ साइकिल में आप दो तरह से बताएंगे इसको, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और sexual reproduction, तो इसके साथ में ही दिखाएंगे। ठीक है, इस तरह से इसका लाइफ साइकिल कंप्लीट होता है।